हेलो गाइज, मैं हूं अमित और आपका स्वागत है Blade Xyz में। गाइज आज हम देखने वाले हैं कि किस तरीके से एक ताले को खोला जा सकता है बिना उसकी असली चाबी के। और यहाँ पर तो हम किसी भी चाबी का यूज़ नहीं कर रहे, हम यूज़ करेंगे एक कैन का, जो कि एक पेप्सी का कैन हो सकता है, कोका कोला का कैन, किसी भी कोल्ड ड्रिंक का या किसी भी चीज़ का एक कैन होना चाहिए। तो इसी का यूज़ करेंगे हम एक ताले को खोलने में बिना चाबी के। और एक बात आपको यहाँ पर और कहूँगा कि सिर्फ अपना ताला खोलने में इस चीज़ को यूज़ कीजिएगा, किसी और का ताला खोलना ट्राई मत कीजिएगा। ऑब्वियस सी बात है, आपको परेशानी हो सकती है। तो फटाफट से शुरू करते हैं।
रेड वाले सब्सक्राइब बटन को दबा लीजिए, उसके बगल में जो घंटी है उसको बजा लीजिए और Blade Xyz की एक और वीडियो का मजा लीजिए।
तो गाइज हमारे पास में यहाँ पर हैं दो अलग अलग तरीके के ताले और दोनों जो लॉक्स हैं बिल्कुल नए हैं, मैंने अभी मार्केट से ख़रीदे हैं। हर ताले के साथ में तीन चाबियाँ आती हैं, तीन कीज़ आती हैं, ताकि अगर एक चाबी खो भी जाती है तो भी हमारे पास में एक्स्ट्रा कीज़ रहें। तो देखिए जो ताला है वो बिल्कुल आराम से खुल रहा है और अगर हम इसको बंद करते हैं तो जो लॉक है वो बंद हो गया। दोस्तों इसी तरीके से ये वाला जो लॉक है इसका स्प्रिंग मैकेनिज्म थोड़ा सा अच्छा है, सिर्फ जो चाबी है उसको घुमाते ताला खुल जाता है। बंद करने के लिए वापस इसको पुश करना होता है तो जो लॉक है वो बंद हो गया और अब जो है किसी भी तरीके से खुल नहीं सकता। खोलने के लिए हमें जो चाबी है वही लगानी पड़ेगी। इस ताले की एक खासियत ये भी है कि ये एक डबल लॉक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इधर से भी लॉक होता है और इस वाली साइड से भी लॉक होता है, तो इसको जो है खोलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ये वाला जो थोड़ा सा लेस सिक्योर होता है। तो इन तालों को खोलने के लिए हमें चाहिए होगा एक कैन, जो कि किसी भी तरीके का पेप्सी का, कोला का, कोई भी चीज़ का हो सकता है। सबसे पहले जो कैन है हमें उसको यहाँ से जो है काटना है। तो इस पेप्सी के कैन को काट करके हमें कुछ इस तरीके की दो स्ट्रिप्स निकालनी है और ये जो दो स्ट्रिप्स हैं ये काम आएंगी हमारे डबल लॉक को खोलने में। सिंगल लॉक को खोलने में जो है सिर्फ एक ही स्ट्रिप जो है सफिशिएंट रहेगी। हालांकि हम यहाँ पर सिर्फ एक ही लॉक को खोलने वाले हैं जो कि है डबल लॉक, क्योंकि अगर ये वाला लॉक खुल जाएगा तो सिंगल लॉक को खोलना कोई बड़ी बात नहीं होगी। तो ये जो लॉक है इसको साइड में रखते हैं, क्योंकि इन स्ट्रिप्स में थोड़ा सा मॉडिफिकेशन अभी हमें और करना है। हमें क्या करना है कि इस स्ट्रिप को कुछ इस तरीके से काटना है और यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से काटना है। जो लंबाई है उसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं मेरे कटिंग को देख करके कि हमें कितनी लंबी जो है स्ट्रिप चाहिए। और दोस्तों कैंची से जो है ये कैन बिल्कुल इजीली कट जाता है, हालांकि है मेटल का, एल्यूमिनियम का, लेकिन एल्यूमिनियम बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो कुछ इस तरीके की दो शेप हमें चाहिए होंगी इस डबल लॉक को खोलने में। दोस्तों यहाँ पर हमारा जो लॉक है वो आप देख सकते हैं मैंने खोल लिया और इसको जो है मैं फिर से लॉक कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। तो जो लॉक है वो बंद हो गया, चाबी बाहर निकल गई और अब जो है किसी भी तरीके से जो लॉक है वो खुल नहीं रहा है बाहर। तो ये जो स्ट्रिप है हमारी, इसको हमें कुछ इस तरीके से पकड़ करके पहले तो थोड़ा सा इसको मोड़ना है, कुछ इस तरीके का ये हो जाएगा। और उसके बाद में इसको अंदर की तरफ से इस लॉक के अंदर इंसर्ट करना है दोस्तों, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं। और सेम यही चीज़ करनी है दूसरी स्ट्रिप के साथ में भी। तो उस वाली को भी जो है इस तरीके से मोड़ करके अंदर की तरफ से हमें इसके अंदर डालना है, क्योंकि जो लॉक्स हैं वो अंदर की तरफ से लॉक होते हैं। तो भाई इसको मैंने दोनों तरफ से डाल दिया। अब जो है लॉक कुछ इस तरीके का दिखेगा। अब इसको खोलना बहुत आसान है, सिर्फ हमें इन दोनों को नीचे की तरफ पुश करना है और कुछ इस तरीके से जो है अंदर की तरफ डालना है। अगर ये अंदर नहीं जाता है तो थोड़ा सा हम इस लॉक को कुछ इस तरीके से हिलाकर भी इसको जो है अंदर डाल सकते हैं। गाइस इसको अंदर डालने में जो है थोड़ी मेहनत मुझे ज़रूर करनी पड़ रही है और अब जो है इसके अंदर काफ़ी अंदर तक जा चुकी है, तो खोलने की कोशिश करते हैं। और भाई ताला जो है वो खुल गया और मुझे लगता है कि ये शायद थोड़ा पहले ही खुल गया था, मैं इसको इस तरीके से नहीं कर रहा था, मुझे लगा कि अपने आप बाहर आ जाएगा, लेकिन शायद ये इसकी वजह से जो है फंसा हुआ था। दोस्तों आप जानते हैं कि ऐसा क्या होता है जिससे ये लॉक खुल जाता है इस मेथड से। तो भाई चीज़ बहुत ही सिंपल है, बहुत ही बेसिक है। हर एक लॉक जो है वो कुछ इस तरीके से लॉक होता है कि उसके यहाँ पर कुछ अटक जाता है, जिससे कि लॉक जो है वो बाहर नहीं निकल पाता। ये जो हिस्सा है ये अंदर ही फंसा रह जाता है, यानी कि कोई एक ऐसी चीज़ होती है जो कि इसमें अटकी रहती है। और ये वाला हमारा जो मेटल का स्ट्रिप है ये क्या करता है, जैसे लॉक बंद है तो उस जो हिस्सा इसके अंदर इसको रोक के रखा है उसको ही वापस अंदर घुसा देता है, यानी कि फिर ये जो हिस्सा है निकलने के लिए बिल्कुल बाहर फ्री रहेगा और बाहर आ जाएगा। तो अब जो है कोशिश करते हैं एक बड़े वाले लॉक को खोलने की। मुझे लगता नहीं ये तरीका इसमें ज़्यादा काम करने वाला है, लेकिन फिर भी जो है ट्राई तो कर ही सकते हैं। तो मैंने ये जो लॉक है इसको बंद कर दिया और ये जो लॉक है बहुत मजबूत है, आप इसके साइज से इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए होगी एक बड़ी स्ट्रिप, उससे थोड़ी सी चौड़ी स्ट्रिप। तो गाइज इस तरीके का कुछ बड़ा टुकड़ा बनाने के बाद में हमें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि जो लॉक है वो किस तरफ में लॉक हो रखा है, यानी कि इस वाली साइड से लॉक होता है। तो हमें इसी तरफ जो हमारी नई वाली चाबी है जिसको हम कह सकते हैं वो लगानी है। तो ये जो है हमें इस वाली तरफ में इंसर्ट करनी है। तो तरीका बिल्कुल सेम है और इसको जो है मैं कोशिश करता हूँ इसके अंदर डालने की। और दोस्तों ये जो है इसके अंदर एक्चुअली में तो जा ही नहीं रहा। तो गाइज मैंने बहुत कोशिश कर ली, लेकिन एक्चुअली में ये जो कैन है ये इसके अंदर घुस ही नहीं पा रहा। इसकी जो स्ट्रेंथ है वो काफ़ी कम है, तो इसके अंदर घुसने से पहले ये मुड़ जा रहा है। आप इसकी शेप देखिए, बिल्कुल टेढ़ा मेढ़ा सा आगे से हो गया। तो मुझे लगता है कि ये वाला ताला इस वाले कैन से तो नहीं खुलेगा, थोड़ा सा मजबूत होना पड़ेगा, लेकिन तरीका जो है सेम है, खुल सकता है, लेकिन हमें यहाँ पर थोड़ा सा एडवांस होना पड़ेगा। तो गाइज इस तरीके से आप छोटे मोटे ताले तो इस वाले मेथड की मदद से खोल सकते हैं, बड़े ताले के साथ में आपको दिक्कत जो है ज़रूर आने वाली है। तो इसको हम अभी साइड में रखते हैं।
तो गाइज आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज़रूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल Blade Xyz को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरीके से ताले खोलने के और तरीकों के ऊपर वीडियोस बनाएं तो फटाफट से कमेंट्स में बता दीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।